ਕੀਤੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ, ਕਿੱਥੇ ਗਏ
नाम बोल दिया था आपने, चलो मैं बोल देता हूँ सीधा।
ਉਹ ਬੋਲੋ ਹਾਂ, Mahant Jay Singh ਜੀ ਪਿਆਲਾ, ਇਹ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਨੇ Mahant Jay Singh ਜੀ।
ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। जय जवान, जय जवान। संयुक्त किसान मोर्चा। धन्यवाद साथियों। और मैं धन्यवाद उन साथियों का करता हूं, नौजवान का, जो यहां से हमने हरी झंडी दिखा के प्रशांत भूषण जी आए थे, यहीं से पंडाल से ही हमने रवाना किया था। हरी झंडी दिखा के किसान एकता मंच का वो गांव-गांव में प्रचार करने के लिए निकले थे। कश्मीर से कन्याकुमारी तक सारे नौजवान निकल चुके हैं। वो गांव-गांव जाके सरकार के अत्याचार को बताएंगे, वो शहर-शहर जाकर मजदूर के अत्याचार को बताएंगे, वो गांव-गांव डेरा-डेरा जाकर इनके जुल्म का सारा खुलासा करेंगे। आपका हौसला काबिले तारीफ है। आज हर चौराहे पर सुबह से शाम तक यही चर्चा होती है। जुबान पे क्या नाम होता है? किसानआंदोलन, किसानों के हक। तो इसका श्रेय किसको जाता है? इसका श्रेय हमारे किसानों को जाता है। और तमाम मीडिया आज नतमस्तक है, चाहे आधा-, आध्यात्मिक आदमी है, अखाड़े हैं, मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, दुनिया के जितने भी भेद हैं सब एक साइड में रख दिए हैं। यहां क्या है? सबसे बड़ा किसान और सबसे पहले किसान। इसका श्रेय संयुक्त किसान मोर्चा को जाता है और हमारे तमाम किसान की जत्थेबंदियों को जाता है, जो दिन रात कड़ी मेहनत करने में लगे हुए हैं, आपको जोड़ने में लगे हुए हैं, आपको जागृत करने में लगे हुए हैं। ये आपके जागने का ही परिणाम है, ये आपके जागने का ही परिणाम है कि आज पूरे भारत में कोने-कोने में किसान की चर्चा है, हर बच्चे की जुबान पे किसान की चर्चा है। आज जो 100 साल का व्यक्ति है वो भी ये बोलता है कि मैंने ताउम्र अपनी जिंदगी में इतना बड़ा आंदोलन नहीं देखा। धन्यवाद साथियों, इसके लिए आप धन्यवाद के पात्र हो। आगे मैं जो एक कविता है किसान के लिए, मेरे, मुझे उम्मीद है कि वो आपका हौसला बढ़ाएगी। मैं आपके सामने उसको बयान करता हूं।
किसानी मेरा दीन धर्म है, किसानी मेरा ईमान, बड़ा है किसान बढ़ेगा किसान, जय जवान जय किसान। किसान न पूछे दीन धर्म नू, किसान न पूछे जात, लंबा है किस्सा जाने कब बनेगी बात। कड़ाके की गर्मी कड़ाके की सर्दी, मेरा किसान लगा है दिन रात, मेरा किसान लड़ा है दिन रात। लंबा है किस्सा जाने कब बनेगी बात, वक्त आने पे हम अच्छे से बता देंगे इनको इनकी औकात। वक्त आने पे हम अच्छे से बता देंगे इनको इनकी औकात। बड़े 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 से बड़ा छलिया भी शर्मा जाए, जुल्मी ने छल कपट इतना किया कि बड़ा बड़ा छलिया भी शर्मा जाए। आपने पीछे देखा होगा इन्होंने कितने छल कपट किए, मगर वो धरे रह गए। इनका ठीक रहा, इनके सिर फूटा हुआ है। आज पूरे देश में ये शर्मिंदा है, बदनाम है। किस लिए? बेईमानी के लिए, छल कपट के लिए आपके सामने है। वो समझ ना पाए ये है कौन और आए कहां से, वो समझ ना पाए ये है कौन और आए कहां से। आंदोलन है प्रेम और भाईचारे की मिसाल, वाह रे वाह टिकैत तेरे आंसुओं ने कर दिया कमाल, वाह रे वाह टिकैत तेरे आंसुओं ने कर दिया कमाल। चर्चा है चारों दिशाओं में, गांव में शहर में, चर्चा है चारों दिशाओं में, गांव में शहर में, हर चौराहे पे किसान तेरा नाम, हर चौराहे पे किसान तेरा नाम। जीतेंगे हम, लड़ेंगे हम, जय जवान जय किसान। तो ये कविता थी। उसके बाद देखिए आपके सामने जो मैं टू the point खुलासे करूंगा वो मीडिया के भी रोंगटे खड़े कर देगा और लोगों को भी जानकारी मिलेगी कि ये कितने छल कपटिए हैं। अरे डाकू भी शर्मा जाते हैं, तुम तो उनसे भी गिरे हुए हो ना, तुम्हारा कोई स्टैंड है। एक कृषि मंत्री बोलता है किसान को, ये किसान के ब-, उसने पूछ लिया मीडिया वाले ने कि ये किसान तो मर रहे हैं, 300 हमारे जवान मर गए हैं। उसने सवाल किया, उसका काम है सवाल करेगा मीडिया वाला। वो आगे से बोलता है ये मरने, घर में भी मरते हैं, बॉर्डर पे ही है तो मरते हैं, मरने के लिए है, मरेंगे। अरे इतनी गिरी हुई औकात, तुम्हारा अहंकार, तुम्हारा पाप का घड़ा भर चुका है। अब समय आ गया है, हमारा किसान जाग, जाग चुका है, बच्चा बच्चा जाग चुका है, मातृ शक्ति जाग चुकी है।
विजय माल्या पचपन सूटकेस के साथ, इस भारत से पचपन सूटकेस के साथ और कई क्विंटल सोने के साथ निकल जाता है। इसका जवाब आज तक सरकार नहीं दे सकी है। पचपन सूटकेस और कई क्विंटल सोने के साथ वो यहाँ से निकल जाता है। आप अंदाजा लगाइए, रोंगटे खड़े कर देगा ये सवाल, तुम्हारी रात की नींद उड़ा देगा। अरे इतना बड़ा देश के साथ धोखा, और क्या किया तुमने? तुम्हारी मिलीभगत थी मंत्रियों की, आरएसएस की, जो उसको जाने दिया, क्योंकि परसेंटेज खाते हो, बीस परसेंट चालीस परसेंट पे गेम खेलते हो। हमें पता नहीं है राज्यसभा की जो टिकटें बेचते हो अठारह करोड़ बीस करोड़ में, क्या किसान को पता नहीं है? किसान को सब पता है। इसके कपड़ों पे देख के ये अंदाजा मत लगाना कि ये ऐसे ही है। हमारा किसान जागृत है और बच्चे बच्चे को भी हम जागृत करेंगे। दूसरी बात है, दो सौ पच-, दो सौ पैंसठ टन सोना गिरवी रखा था जब ये आए चौदह में। दो सौ पैंसठ टन सोना गिरवी रखकर देश को विकास का ये ढिंढोरा पीटते थे। आज विकास का ढिंढोरा ये देश सारा सवाल, सारा देश ये सवाल पूछ रहा है कि आपने वो जो दो सौ पैंसठ टन गिरवी रखा था उसकी एवज में क्या दिया? अत्याचार, जुल्म। अरे किसानों को सड़कें पे, सड़कों पे बिठा दिया, उसके बदले में क्या दिया तुमने? दो सौ पैंसठ टन सोना गिरवी रख के विकास का ढिंढोरा पीटने के बाद किसानों को दिया क्या है? जय जवान जय किसान का नारा कि ऐसे नहीं बना था। लाल बहादुर शास्त्री ने देश को जागृत करके आजादी ली थी, उसमें कौन था? जवान था, किसान था। आज एक साइड में किसान है, दूसरी साइड में जवान है। बॉर्डर पे हमारा जवान है, खेत में हमारा किसान है। कड़ाके की गर्मी में, कड़ाके की सर्दी में इनके बच्चे फॉरेन में हैं, इनके खाते फॉरेन में हैं। हम यहाँ इस मंच के माध्यम से ये भी डिमांड करेंगे कि ले आओ, अच्छे साल हो गए, स्विस बैंक की लिस्टें ले आओ, और यहाँ पे स्पष्टीकरण जनता को चाहिए। हम वो भी डिमांड करेंगे। हम भूलने वाले नहीं है, एक एक बात हमें याद है, एक एक बात हमें याद है। तुम भूल जाओगे क्या? इक्यानवे में तुम्हारे पूरे देश में दो सीटें थी और अब बस्ता पकड़ने वाला कोई नहीं था। तुम्हें इतना बड़ा सिंहासन दिया तो क्या तुम धोखा करोगे, देश को बेचोगे? नहीं, निजीकरण ज्यादा नहीं चलने देंगे। एक सौ एक पॉइंट पांच अरब डॉलर का लोन लेके क्या दिया? ये किसान पूछ रहा है क्या दिया? आपने लोन लिया एक पॉइंट पांच अरब डॉलर का, कोरोना में लिया, उससे पहले लिया एक पॉइंट पांच का। ये किसान पूछ रहा है क्या किया?
वो जो कैबिनेट के तुम्हारे मंत्री हैं, अहंकार में बोलते हैं, कृषि मंत्री ये बोलता है ये मरने के लिए है, ये इसलिए नहीं पैसे की बर्बादी हम होने देंगे, देश को खोखला नहीं होने देंगे। और पीएम राहत कोष में छिहत्तर लाख करोड़ का जो उद्योगपतियों ने, हमारे सामाजिक लोगों ने, जो हमारे सेना में है, जल सेना में, थल सेना में, वायु सेना में, और हमारे किसानों के बच्चे हैं, उन्होंने दिया। यहां एक भी मजदूर पकड़ के बता दो जो ये कहे मेरे खाते में इतना पैसा आया है। छिहत्तर लाख करोड़ कोरोना का जो राहत कोष में दिया है, सीएम राहत कोष में भी दिया है, पीएम राहत कोष में भी दिया है। ये तमाम सवाल तुम्हारी रातों की नींद उड़ा देंगे। और टाइम आने पे वक्त बड़ा होता है, वक्त बड़ा होता है, वक्त की बड़ी बात होती है। अगर किसान अपनी आई पे आ जाए तो सब कुछ हो सकता है, असंभव कुछ भी नहीं है। तो ये जागृत करने की जो बात थी, और इसके अलावा कुछ बातें ऐसी हैं जो हमें समय-समय पर जाननी बहुत जरूरी है। जवान और किसान की पेंशन अब ये मजबूरी में लगा रहे हैं। नारा जब से बना है तब से किसान की पेंशन लगनी थी, कड़ाके की सर्दी में, कड़ाके की गर्मी में जब नारा दिया गया था, सीमा पे जवान खेत में किसान, इन्होंने एक साइड की पेंशन लगा दी, किसान को छोड़ दिया। इनका कंटीन का कार्ड, अरे जो अनाज पैदा कर रहा है उसके बच्चे भूखे हैं, पेंशन उसकी भी लगनी थी, मगर इन्होंने फाइलों को दबा के रखा। ये सवाल का जवाब सवाल में देते हैं, सवाल का जवाब सवाल नहीं होता। अब उत्तर चाहिए हमें, हर चीज का उत्तर लेंगे। किसानों पे जितने भी जुल्म तुमने किए हैं, किसानों पे जितने भी अत्याचार तुमने किए हैं, डंके की चोट पे एक एक का हिसाब लिया जाएगा। हमारा बच्चा जागृत हो जाएगा। जो बुजुर्ग है, आज सौ साल का बुजुर्ग है, माता है, वो भी जागृत है, वो भी अपने अधिकारों के प्रति सचेत है, और वो भी बड़ी शान से, गर्व से बोलती है कि जय जवान जय किसान। अरे एक बीए एमए करके लड़का कॉलेज यूनिवर्सिटी से निकलता है, बीस लाख रुपए टोटल काउंट कैलकुलेशन खर्च आता है, उसके बाद लिमिटेड में गारंटी नहीं, सरकारी में गारंटी नहीं। हम देख रहे हैं, हमारे साथी देख रहे हैं, ये सारा किसान देख रहा है, और मेरी आवाज जहां तक भी लास्ट माइक है वहां तक जाती है, तो वहां भी वो सुन रहा है, बुजुर्ग भी सुन रहा है, माता भी सुन रही है। वक्त आ गया है, इन चीजों का हिसाब लिया जाएगा। मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। एक गांव में एक हजार या पांच सौ लड़के बेरोजगार हैं, लड़के गांव में है, जमीन गांव में है, वो गौचरान की जमीन है जो आपके बुजुर्ग छोड़ के गए थे। हमारे बुजुर्गों ने दूरदर्शी सोच के साथ पहले इसलिए छोड़ के गए थे कि धर्म का बढ़ावा होगा, संस्कार का बढ़ावा होगा और लोगों का भला होगा, इसलिए। मगर वहां पे एक हजार लड़कों को कंटिन्यू रोजगार मिलता है, कैसे एक तीन या चार करोड़ का प्रोजेक्ट देना है, मगर ये वो काम नहीं करेंगे, ये वो काम नहीं करेंगे क्योंकि उससे आप लोग डेवलप हो जाओगे, जागृत हो जाओगे, सवाल करोगे। इनको इस बात की तकलीफ है, मगर अब समय आ गया है जागने का, अपने सवाल करने का। कहीं भी आपको जो भी बात ध्यान में आती है उसका सवाल स्पष्टीकरण लो सरकारों से। आज मैं आपको एक और कामयाबी की बात बताता हूं। हरियाणा विधानसभा में जो प्रस्ताव लाया गया उसमें भी ये निठल्ले नाकाम रहे और आने वाले दिनों में, क्योंकि हरियाणा को तीसरी लड़ाई लड़नी पड़ रही है, दो सीएम है, क्योंकि दो पार्टी की मिलकर सरकार बनाई, क्लियर सरकार नहीं बनी, दो सीएम और एक स्टे-, सेंटर से तीसरी लड़ाई हरियाणा लड़ रहा है। उसके बावजूद भी आपने पीछे भी देखा और आगे भी, किसी बात की परवाह नहीं है। इनके पैर जमीन पे लगने नहीं देंगे। जैसे हेलीकॉप्टर ऊपर घूमता रहा, नीचे जमीन पे पैर नहीं लगने दिए। ये किसान जत्थेबंदियों का काम, मैं आपको फिर इनका तहे दिल से, तन मन धन से शुक्रिया अदा करता हूं आपके हौसले का, क्योंकि आपने कड़ाके की गर्मी और कड़ाके की सर्दी में तपे हुए लोग हो आप लोग, और आपने सारी चीजों की शराफत से सरकार को चलने का टाइम दिया, शराफत से ये सारी चीजें पीछे साइड में रख के अब वक्त आ गया है कि टू the point हर चीज। कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता? कौन कहता है कि आदमा आसमान में सुराख नहीं हो सकता? हो सकता है। अर्जुन सी पारखी नजर चाहिए। सब कुछ संभव है साथियों, सब संभव है और आपके सामने होगा। एकता में बल है। आज पूरा देश एक छत के नीचे है, ऐसे ही एक बने रहना। वाहेगुरु जी दा खालसा, वाहेगुरु जी फतेह। जय जवान, जय किसान। धन्यवाद साथियों।